अर्ट देश में भारत बंद है कृश्री कानून के खिलाफ किसानों का भारत बंद है सुबा आट बजे से शाम तीन बजे तक भारत बंद रहेगा सुबा ग्यारा बजे से तीन बजे तक रहेगा चक का जाम कॉंग्रिस सपा समेत 22 विपक्षी दल का समर्थन इस भारत बंद में मिला है और टू रेलवे की कई यूनियन बंद में शामल है देशबर की कई मी मंधिया भारत बंद में शामल है तो भारत बंद को लेकर कई पार्टियों का समर्थन मिला है आज चक का जाम रहेगा ग्यारा बजे से तीन बजे तक बतादे आपको की किंद्र सरकार के नए कृषी कानून के खलाब दिली की सिमाव पर पिछले बारत दिनों से डटे प्रदर्शनकारी किसानों ने आज भारत बंद बुलाया है ये भारत बंद सुबाई 11 बजे से 25 बजे तक रहेगा हाला कि कई जगों में सुबस ही भारत बंद का असर देखा जा रहा है कई जगों पर ड्रेन रोकी गई है किसानों के समर्थन में कॉंग्रेस, NCP, सपा और आप समेथ कई बिपक्षी दलों ने भी सरकार के खलाफ ताल ठोक दी है दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजवाल ने किसानों के बीच पहुंच कर उनकी दर्द को जाना, सुरक्षा का मुआइना किया साथी वो भी किसानों के साथ खड़े नजर आए उधर सरकार ने घोशना पत्रों का जिक्र कर विपक्ष को घेरा भी है और लागतार की जो आंदोलन है वो बढ़ता ही जारा है ऐसे में किसानों ने आज भारत बंद का एहवाहन किया है कॉंग्रेस सपासमें नयारी वाठता तुम्हें हम तो हम तो में बदते वाफ मेकाहन के सद्वर भात करने जहते सरकार जो हमारी बात हो अब की बार्ण लेकिंतल कि दो हो जाए तो पेहली वो रीपांचनों नहीं समस्यका समाधान हों तो कर लेंगे रहो जाएगा तो प्राबंद करते हैं यह बताए कि आज भारत बंद है कल वारता होगी इसके बाद अगली देड़ मिली तो फिर क्या करेंगे अगली बात फेर होई है मैं क्या जोत्सी वागली बात हो गया कि कम कैसे बता है दुख को जो कुछ होगा कलो आगे कि बात तो भविस्यवानी थो ना कोई कर सके एक अध्य चीजी तो फरले वाले पे छोड़ दो ने उपरले वाले भी करना है और भी संख्या में किसान भाई आ रहे हैं और आ रहे हैं सब लोग आ जाएगे आ जाएंगे तो भारती किसान यूनियन के नेतार आकस्टिक हैट को आप सुन रहे थे जिनोंने कहा कि सभी का समर्थन मिल रहा है और जब तक समधान नहीं होगा तब तक किसान हला बोल करेंगे बता दे आपको कि देश में आज भारत बंध है कृष्णी कानून के खिलाफ किसानों का भारत बंध है और किसानों के भारत बंध के आवहान को लेकर कई बिपक्षी दलों ने भी समर्थन दिया है सुबा 8 बजे से शाम तक बंद रहेगा सुबा 11 बजे से 3 बजे तक चक्का जाम रहेगा ऐसे में कई चीजे भी प्रभावित होती नजर आएंगी पर किसानों के यूनियन के नेता राकिस्ट रिकाट का यही कहना है कि हमें किसी भी प्रकार की दिक्कत हम लोगों को नहीं होने देंगे आम लोगों को किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं होगी हम अपनी मांगो को लेकर हला बोल कर रहे है लागतार बैठको का दौर तो जारी है लेकिन कोई समधान नहीं मिल रहे है तो सुबह 8 बजे से शाम तक चक्का जाम रहेगा लागतार किसान जो है हला बोल कर रहे हैं दिली के अलग-अलग सिमाओं पर डटे हुए हैं अपनी मांगो को लेकर आवाज उठा रहे हैं नए कृशी कानून के खलाब दिली की सिमाओं पर पिछले 13 दिनों से डटे हैं प्र शुरुआत है वो सुबह से ही देखने को मिली कई जगा सुबह से ही काफी कुछ बंद रहे कई जगों पर ट्रेन रोकी गई किसानों के समर्थन में कॉंग्रेस, NCP, सपा आप समेथ 22 से जादा विपक्षी दलों ने भी सरकार के खलाफ ताल ठोक दी हैं दिली के मुख्यमं समर्थन में कई बड़े बड़े नेता भी सामने आ रहे हैं 22 विपक्षी दलों का समर्थन मिल रहा है और टो रेलवे के कई यूनियन बंद में शामल है तो देश में आज भारत बंद है लागतार किसान जो है अपनी मांगों को लेकर आवाज उठा रहे हैं ऐसे में आज भ किमंतरी अर्विन के जवाल किसानों के बीच पहुंचे सुविदा का जायजा लिया और किस प्रकार की विवस्ता है वहां पे किसानों को लेकर उसका भी जायजा लिया तो वहीं लखनों में अखलिश यादव धरने पर बैठ गए तो बड़े बड़े नेताओं का भी समर् करना है वो बढ़ता ही नजर आ रहा है बता देते हैं आपको कि क्या क्या बंद रहेगा कैप टेक्सी चालक बंद में शामिल होंगे इसमें पूरे दिल्ली एंसियार में कैप सिवाय जो है वो प्रभावित रहेंगी तो वहीं मंडी समीती बंद रहेंगी फल सबजी के आप परिशानी हो सकती है और क्या क्या खुला रहेगा वो भी आपको बता दें बैपारियों के संक्टन कैंट ने कहा है कि दिल्ली सबेद पुरे देश में बाजार खुले रहेंगे औल इंडिया ट्रांसपोर्ट्स वेलफेर एसोसेशन ने ये कहा कि परिवहन सिवाय समाने तो आज अंद आता शड़कों पे क्यों बैठा हुआ है क्यों इतनी दिर उनकी बात नहीं सुनी जा रही और ये काले कनून जो तीन है वो वापस लिए जाएं के और आज जो हिंदोस्तान बंद है हम सब को पील करते हैं कि हिंदोस्तान में आप बंद रखिए कारण जी है कि हर कोई आदमी जो भी सुबा उड़ता है उस सबसे पहले खाना करता है ब्रेकफल्स करता है लंच करता है कोई भी चीज आप सुबा की चाहे भी है वो कसान के खीज से पैदा होती है कसान पैदा करके देता है दूद देता है पैदा करके पत्ती देता है चीनी पैदा करता है म कि ताके वो कसान की मदद हो सके और मैं दिल्ली के केजरीवाब मुक्रमिंतरी जी को मेंतिको कर थिए को कि कि अधिजिसल कव्मिनटी एक जो स्टॉक करने का है वो जब स्टॉक करेंगे तो बहुत महंगे बाव में आपको सब ख्रीज़ना पड़ेगा दिल्ली वालों को यह भी बात समझेए वो कसान आपकी भी बात कर रहा है तो मेरी यही इम्मीद है कि आज का बंद जो है वो सफल होगा पूरा हम बार्लिमेंट शुरू निकरते हमें ब्रोसा नहीं देते तब तक हम बैठे रहेंगे आए देखो हम तीन मेंबर पार्लिमेंट अगर जी सिंग ऑजला जी ने जैसे बोला यह अमरसर से एमपी है हमारे जस्वीर सिंग डिंपा जी तरन-तरन से मेंबर मेंबर पार्लीमेंट है और मैं लुद्याना का मेंबर पार्लीमेंट हूँ क्योंकि किसान लगाता आज 13 दिन हो गया तप रहा है अपने आपको वहां मर रहा है डेड़ बॉडी उसकी घर जा रही है ठंड में यहां किसान कुछ अंतरमंतर में आने नहीं दिया तो हम तीनों MP यहां पर किसान है और सारी रात हमने अपने आपको उसी ठंड में अपने आपको तपाया है भी पता लगे अंदी बोली सरकार को जिस तरीके से हम बैठे हैं तो इसी तरीके से हमारे बजुर्ग 90 साल की माताएं वो ट्रॉलियों के नीचे पराली पे पड़ी हैं अपनी ज बरने ये प्रदर्शन पार्टियों के नहीं है समझो ये तीन बार जिस पेट को भरते हैं अनदाता तीन बार जिस भूख लगती है जब चुहे बागते हैं तो ये किसान याद आता है सबको तो आज आठ तरीक को अगर अपने अपने पेट को भरना है तो ये किसानों का सा बात दीजिए आज ये सड़कों पे मकम्मल बंद कीजिए और ये अंदी भैरी सरकार जो इनके ही वोटों से बन के आई है आज नए पार्लिमेंट का दगाटन हो रहा है आठ आठ सौ क्रोड की नई बिल्डिंगें बन रही है उसका फैदा क्या जहां कनून बनने है वो लोगों को मारने वाले कनून बनने है इसी लिए हम संसद विंटर सेशन बलाने की बात कर रहे हैं भी जल्दी से जल्दी सरदरुत सेशन आप बलाईए जिसमें नए किसान नों ने जो चाहा है वो बिल बने मजारिटी तो मोदी साब के पास है बिल तो बनाने उनोंने है उनका ही नाम होगा लेकिन नए साल से पहले ऐसे बिल बना के बेजें जो किसान बंगडा डालता हुआ किसान अपने घर खुशी से जाए यहां पे मातम में मत बैठे नया साल, पहले ही ऐस साल करोणा में मरा है, पर नया साल आप किसान को, गरीब को, कुज्यूमर को खुशियां का दो, जो आपके हाथ में है, जो आप कर सकते हैं, वो इसलिए आपको सत्ता में बठाया है, 56 इंच की चाती कहने से नहीं होती, काम करने से होती है